आज हम मौझूद है आमना सामना की टीम के साथ में ठाकूर पाड़ा पिंपरी विलीज में जहां पर एक ऐसा वाक्या हुआ है कि बच्चों के तालीमी साल के साथ में खिलवार किया गया एक स्कूल यहां पर कायम की गई इस अबादी में जहां पर अभी अभी दो साल तीन साल में हजारों लोगों की आबादी यहां बस गई और उसको देखते हुए यहां पर कुछ जिम्मेदारों ने यह काम किया कि यहां पर एक स्कूल की बुनियाद डाली जिसका नाम है हादी उर्दु इंगली शाह स्कूल लेकिन वो कुछ ही महिनों और कुछ ही दिनों में चलने के बाद में उनके जिम्मेदारों ने उनके जिम्मेदारों ने ये काम किया कि अचानक ऐलान कर दिया कि ये स्कूल बन की जा रही है इस स्कूल में तक्रीबान 130 बच्चे उने दाखला ल लिए गए उनसे एडमिशन के नाम पर पैसे लिए गए अब अफसोचनाग बात यह है कि उन गरीब जो यहां पर आम लोग जो है बिल्कुल गरीब लोग है आम तब किसे तालुक रखते हैं और बिल्कुल यह समझे के खताइफलास से नीचे जिन्दगी गुजारने वाले ल और ऐसी ही वक्त में यहाँ पर एक शादाब सिद्धी की साहबा और उनकी टीम ने ये कोशिश की इन बच्छों के बरबाद होते हैं मुस्तबिल को बचाया जाये नहीं हैं यहाँ पर कुछ चंद किलासों को आगास करने काम शुरू किया कि इन बच्छों के तालीमी जो सा कम रूपएं वहां पर एक तरह से तालीमि सिल्चला शुरूं किया है वो इस्कूल नहीं है उनों के ज्रीए उन बच्चों को समांने का काम किया है जिसको सपोर्ड करने वाली तंजिम है तंजिम वालदेन है यहां कि माकामी तंजिम है मुम्राखी वो लोग आगया के लिए कि यहाँ पर वह एक ऐसी स्कूल आगया आने अले वक्त पर शुरू कर सके जो आज चार कमरों पर है वो कल चार मंजिला इमारत हो और यहाँ पर केजी से लेकर हाइर सेकेंडरी तक स्कूल हो यहाँ पर तो हम आप सब के साथ में इस बात की कोशिश करें और यह की रिपोर्ट जिसमें शादाब शिदी की तंदीमों के जिम्मेदारान और मकाम हज़राद ने क्या कहा है सबसे पहले तो मैं यह वाज़े कर दूँ कि अलहादी स्कूल से हमारा कोई लेना देना नहीं है हम इस स्कूल नहीं जला रहे हैं जूँक्के मैं एक सोशल एक्टिविस्ट हूँ और कही न कहीं मेरा आना जाना रहता है तो मेरी एक दोस्त Hacksana डसनाएक यहां है और शकील अजबनाईसारी साहिबा है तो हम किसी दूसरे ही प्लान के तहट हम यहां पर आये थे चूँक Mary यहाँ पर एक नर्सिंग होम या हॉस्पिटल चोटा मोटा खुलने की भी जरूरत है यहाँ पर तो मैं इनके हाँ बैठी ही थी कि पता चला किसी ने आके कहा कि अलहादी स्कूल बंद हो गई है तो मैंने कहा क्यूं तो बोले अभी रीजन पता नहीं है आज ही स्कूल में वहाँ के इंतिजामिया ने कहा कि कल से स्कूल बंद है बच्चों को भेजने की जरूरत नहीं है तो मैंने पता करने की कोशिश की कि कितने बच्चे वहाँ पढ़ रहे थे तो यह पता चला कि 200 एडमिशन हुए थे फिर मेरे जहन में यह आया कि 200 बच्चों के मुस्तक्बिल का क्या और यह भी पता करने की कोशिश की कि कितने कौन सी क्लास तक चल रही थी तो यह पता चला कि जूनियर से लेकर 8th स्टैंडर तक वो भी English मीडियम अलग और उर्दू मीडियम अलग तो वो एक जहन पर बड़ा बार गुज़रा कि आखिर बच्चे कहां जाएंगे हाला कि यहां पर एक और स्कूल भी है लेकिन वो कॉन्वेंट है और उस स्कूल में यह बच्चे अफोग नहीं कर सकते थे इनके प्रेरेंट्स की वहाँ पर जाके एडमिशन कराके उनको फिर से वो सारे कवायत पूरे किये जाएंडमिशन फीज दी जाए और नया यूनिफॉर्म और नई किताबे ली जाएं तो कुछ दोस्तों से मश्वरा करने के बाद यह हुआ कि क्या किया जाए तो चूंकि एक एंजियो से भी मैं मुनसलिक हूँ बिइंग वूमन सोशो एडुकेशनल एड के नाम से है बिइंग वूमन सोशो एकॉनोमिकल कल्चिरल एडुकेशनल सोसाइटी के नाम से उसकी मैं फांडर मेंबर और प्रेसिडेंट भी हूँ तो हमने क्या किया कि उन सारे पैरेंट्स को बुलाया जो बच्चे वहाँ पल रहे थे वो सारे पैरेंट्स को बुलाया और हमने ये कहा कि अगर आपके बच्चों का एक साल बरबाद ना हो और हम कोशिश करेंगे कि जाए ना हो तो क्या आप हमारा साथ देंगे तो उनका भी ताउन हमारे साथ रहा हमने कहा कि हम एक स्कूल नहीं खोल सकते हैं फिलाल फिल वक्त में लेकिन हम ये कोशिश करेंगे कि आपके बच्चों का साल खराब नहीं हो हमने उन सारे बच्चों को विदाउट किसी डोन सोसाइटी यह हमने शुरुआत की अच्छा जो बच्चे वहां पे थे उनको आपने अपनी एंजियों के जरीए जी अडॉप कर लिए उसके आगे अभी आपका क्या है इसके आगे हमारा ऐसा है कि वो बच्चों को हमने यहां पे जोंके किराये पे ही लिया हमने यहां पे चा स्कूलों से बात किया जो नियर बाय यहां से है कि ऐसे 130 बच्चों का मुस्तक्बिल दाओं पर है आप क्या कर सकते हैं तो उन्होंने का कि ठीक है आप कोशिश कीजिए हम इन्शालला दाला उनको अपनी स्कूलों में मर्च कर लेंगे और क्लासिस वहीं चलेंगी क्योंके यहां से वहां तक आने जाने का ट्रांस्पोर्टेशन का जो मसला है वो भी यहां के पैरेंट्स अफोर्ड नहीं कर पाएंगे तो कोशिश यही है कि यह बच्चे यहीं पर रहकर पढ़ें और इनके जो जिस क्लास ने जैसे जूनियर से लेके एर्टी स्टैंडर तक इंग श्रादाफ सिद्धी की जाबा ने हमें फोन किया कि ऐसा ऐसा है इतने बच्चों का मुस्तंगर खत्रे में है वालदेन परिशान है क्या होना चाहिए तो हमने का ठीक है आप चाम को हमसे मिलिए हम जो है मीटिंग करते हैं हमने अपने जिम्मेदारों को बलाया मीटिंग कि और सारी सिचुएशन समझी उन्होंने यहां के एकाद नाम जिये रशिदा अंसारी साहिबा और वगरा का नाम जिया कि वो कॉपरेट करने को तयार हैं तो हमने कहा कि आप सिचुएशन देख आई हैं आप समझ सकती हैं आप जो है आगे बढ़िए तंजीम वालदेन आपक नोट बुक्स की वो हम प्रोवाइड करते हैं और हमारे राबते में धाना मुंस्पर कारपोरेशन के जिम्मेदारान हैं जो एजुकेशन में माहिर हैं उनसे हमने बात किया और उनसे इनकी बात करवा है शादाब सिच्दीग साहबा की कि उनसे मशवरा कीजिए और जैसे बच्चों का वक्त बचाया जा सके साल बरबाद ना हो उस तरह से करके यहां पर एजुकेशन कंटिन्यू होई है और बेंच नहीं है तो भी चटाई बे बैठके हो रही है और जिम्मेदारों ने थाना मुंस्पर के जिम्मेदारों ने हमें ये कहा है कि हम बच्चों का मु जारी है और आइंदा के लिए सारी टेकिनिकल जो रुकावटे हैं वो दूर करके बाकाइदा एक स्कूल कायम करने के लिए हम शादाब सिद्धिकी को के पीछे खड़े होके उन से यह कहा है कि आप कोशिश कीजिए फिलाल फिर भी कितना वक्त जाएगा वक्त जाने की बात जहां तक है कि वो वक्त तो गुजर गया एक सो तीस के करीब बच्चे आ गये हैं अब वो बच्चे उन बच्चों की तालिम जारी हो चुकी है तो अब वो वक्त तो नहीं है अब यह है कि यह बच्चे यहां पढ़ेंगे इम्तिहान कहा देंगे वो जिम् प्रवारान ने हमें इत्मिन आंदिलाया है और आइंदा के लिए अगरे साल के लिए भी हम सारी वो टेक्निकल जो प्रॉकाउटे हैं उनको दूर करने की कोशिश में लगे हुए है। बहुत बहुत शुक्रिया अब दूर्मानाजमी साब हमसे बात करने की लिए। अकरम खान साब हमारे साथ मौझूग तन्जीमे वालदین के सदर है इनसे जानते है इस मसले में इनोंने बहुत शादाब सिद्धीके के साथ में इनका साथ में साथ दिया है तो हम इनसे जानते हैं। जी मैं तंजीम वालदयन के जुम्यदार होने के नाते ये कहना चाहूँगा कि जो भी यहाँ प्रोब्लम है एजुकेशन के मामले में वो हम सादाब सिद्धी के साथ में हैं और हमारी पूरी टीम पीछे लगी हुई है और हम पिछले हपते भी हमने यहाँ का दौरा किया है और सारे एरिया सारे पैरेंट्स से बात की है और जो भी आगे प्रोब्लम रहेंगे वो हम स्वाल करने की कोसिस करेंगे और सादाब सिद्धी के पीछे पूरे तंजीम वालदयन उनके साथ में हैं यानि आपकी तंजीम का पुरा सपोर्ड है यह पूरा सपोर्ड है और की लीडर जनाब अब्दुरह्मन आजमी साहब तंजी में वालदेन के जिम्मेदारान और बंबई शहर की जानी मानी शख्सियत मौतरमा शादाब सिद्धिकी साहबा आज शादाब सिद्धिकी साहबा ने जहां पर जो हमें मदू किया है आए आए आप लोगे लिए बड़ी खुशनेसी भी की बात है कि आपकी इलाके में शादाब सिद्धिकी साहबा ने एक बड़े काम की शुरुआत की है एक बड़ा कदम उठाया है और उनकी साथियों ने आज हमारा यहां मौझूद होना और इन साहबान का यहां मौझूद होना इसलिए एहमेद का हामिल है कि यहां पर जिस तरह से जो हमें बताया गया है कि यहां पर आबादी बढ़ती चली जा रही है तक्रिबन तीन हजार से ज़्यादा खानदान यहां मौझूद है और यह इलाका जो है उम्रा कौसा से आगे ठाकूर पड़ा का इलाका कहलाता है और इस ठाकूर पड़ा में जब नई आबादी जब बस्ती है तो महां के मसाल में बहुत सारे होते हैं और हमारा आपका सबसे बड़ा मसला जो है वो तालीम का मसला है एजूकेशन का मसला है कि हमारे बच्चों की तालीम और तर्वेत कैसी हो अगर हमारी कौन को अगर हमारे मुल्क को अगर आगे लेके जाना चाहते हम तो इसके लिए सबसे बड़ी और अहम जिम्मेदारी यह है कि हमको सब 대해서 अपने बच्चों की तालिम पर तवज़ देना और बच्चों की तालिम पर तवज़ देने का मतलब यह ہے कि हमें सारी अपनी जरूरियात जो है या जो पैरेन्ट्स जो है लेकिन देरे देरे ये शौर जाग रहा है कि आज तालीम बहुत ही ज़्यादा दोरूरी है चाहे हमें एक वक्त का खाना नहीं मिले इस तरह से यहां हमें पता चला कुछ जरायों से कि यहां पर एक स्कूल शुरू हुई और इसकूल शुरू होने के बाद में वो कुछ जुन तरह से यूनिफार्म के नाम पर फीज के नाम पर और उसके बाद में वो इसकूल बन कर दी अब इन हालात में जिन सरपरस्तों ने वालदें ने अपने बच्चों को महां पर एडमिशन दिलाया था और यह अचानक इस ऐलान के बाद कि यह इसकूल बन की जा रही है तो यह ने उनके जो सरमाय जो है जो माली जो नो की जो नकस्वान NEW वो तो अपनी पर हैं लिकिन बच्चों का जो है मुश्तक्न को हुआ खराम होने जा रहा था और यह बहुती फिकर और तश्वीश की बात थी और उसी फिकर और तश्वीश को लेकर अल्ला ताला ने सब्सक्राइब को आपके लाके में भेजा उन्हों ने यहां की जरूरत को महसूस किया यहां की प्रॉब्लम को महसूस किया और उनका उनकी इस अहसास ने यह आदम उठाने की उनको पर आमादा किया कि इन यहां पर एक स्कूल को फिर से दोबारा जारी किया जाय और आपके बच्छों का मुस्तबिल जाय ना हो बहुत दी मुश्किल हालात है मसले बहुत जादा है, मसाल बहुत जादा है उसकी कि सात-सात जो है उन मसाल को हल करने के लिए जो जराय जो हते हैं उनकी भी कमी है और आम ये महसूस करते हैं के इस स्कूल को चलाने में जो जो दुश्वारिया पेष आएगी वो जो चलाने वाला ही जानता है किसी इदारे को चलाना किसी तालिमी इदारे को चलाना बहुत मुश्किल काम है क्या और इसको आगे तक ले जाना और इन ना मसाइद हालात में जहां जमीन भी नहीं है हमारी खुद की अपनी शादाब सिद्धी की साहबा है या उनकी जो पूरी टीम है उनकी पास ना जमीन है ना कुछ है और उन्हें किराया पे चन्द कमरे लेकर इसको शुरू किया अब इसको आगे लेके जाने के लिए हम या चन्द लोग इकटा हुए है आज इस फिकर को लेकर अब्दुरहमान साहब हैं तंदीब वालबें के जिम्मेदार है और बहुत सारे लोग है बहुत सारे जुड़े है शाहताब सिद्धी साहबा के साथ में हमारी तरफ से इन्शालला हम सब ये बात का यकिन दिलाते हैं हमारी जहां भी आपको जरुत पड़ेगी हम दामे दर्मे सुखने आपके साथ में हैं लेकिन आप पेरेंट्स के साथ भी मेरी ये अपील है कि बहुत सी मुष्किलात आएंगी और उन् przyp optimized से गुज़रने के लिए आप लोग को कभी सपोर्ट बहुत जरूरी है आप लोग को भी ताउन बहुत जरूरी है क्या छोटी छोटी बातों की मुश्किलात होगी कुछ बड़ी बाते आएंगी सामने उनको हल करने के लिए आपको सबको मिलकर आपको ये समझना होगा ये शाहदाब सिद्धी की या उनके टीम का इसकूल नहीं है ये दारा नहीं है ये आप सबका है क्या और जब जो हमारी चीज होती है उसको घर को बनाने में हमारी कितने मुश्किले पेशाती है वो आपको कुरवानिया देनी पड़ेगी हम आपके साथ में हैं और इम्शालला हमसे जितना हो सकेगा या अल्ला जितना हमसे काम लेना चाहेगा हम बिल्कुल आपके साथ में मौझूद रहेंगे इतना कहते हैं अफ़ी बात करते हैं शुक्रीये तन्जिमे वाल्देन के जिम्मेदार शमीम भाई हमारे साथ हैं हम उनसे बात करते हैं यहां रहने के लिए यहीं है कि जो पyszारे माली हालत कम से कम होती है इसलिए ऐसे दूर तराचा आ के रहे हैं और इनके साथ में इस तरीके से यहां धोका होना यह बहुत बड़ा ही मतलब रहता है कि लोगों ने ऐसी कैसे मतलब माद्दा परस जैनियत कैसी हो गई है कि लोग ऐसे गरीबों के भी नहीं छोड़ते हैं कि मतलब यहां आके मतलब ऐसे लोगों की धोखा दे रहे हैं लेकिन इन्शालला ये जो हमारी तन्जीम तन्जीमे वालड़ाइन है ऐसे धोखेबाजों को इस जगहों से दूर रखने की पूरी कोशिश करेंगे और हमारी बैन और हमारे और भी जो साथी हैं वो पूरी तरह से ऐसे लोगों से मतलब लड़के और यहां के जो गरेब और जो जो जिम्मे और लोग हैं उनको हम पूरी तरह से पूरी उनकी ताउन करेंगे और इंशालला आने वाले दिन में हम एक बैतरीन और इसकूल और जो भी स्कूल बंद हो गई थी बच्चों के पॉर्शन कंप्लीट नहीं हो सके तो किस तरह से ये अपनी जिम्मेदारी को निभाएंगे और उस पॉर्शन को पूरा करेंगे हम इन से जानते हैं स्कूल की सिर्थ हो सबसे पहले बताना चाहूंगी के बीच में बच्चों को चोडने कीवजे से सबसे पहले स्कूल में आने के बाद हमको कवर करवानी पर रही है secondly एक हफ़ते का टाइम जो third and fourth unit test है उसके लिए previous हमारे पास तरिफ एक महीना भी मुश्किल से नहीं है लेकिन बावजुद उसके मैडम ने जैसे ही admission स्टार्ट वे उसी के साथ साथ हमारे personally meetings के साथ हमेरे portion की फूरी planning और पूरा हर revision how we are doing all the things उसका पूरा के पूरा जो है वो planning future planning के साथ हमने third and fourth unit test का पूरा तयारी करवा कर और बच्चों को किस तरह से हम एक हफ़ते में या दोड़ हफ़ते में जो भी portion हम cover करवा सकते हैं एक poem एक ये तो हर एक चीज जो हमने पूरी तरीके से करवाने की कोशिश की है माशाला और अभी जो week चल रहा है इमने हम paper बन वाने के बाद तीन October से हमारा writing paper है और oral हमारा यही week के 26-27 से start होगा तो for that purpose लेकिन बावजर इसके के बच्चों के साथ हमको इतना मुश्किला पेश आ रही है लेकिन फिर भी हम बच्चों के साथ में उनकी future से जरा भी खेलने की कोशिश नहां करते हुए बलकि उनको बहतर से बहतर जितना अच्छी तरीके से हम हो सकें उन्हें करवा रहे हैं और जो जितना अब फिलहाल में वो हमारे साथ मिलकर कर सकते हैं वो ये फर्स्ट सेमिस्टर थर्ड और फॉर्ट उनिटेस कवर करवा रहे हैं इंशाल्ला उसके बाद दिवाले वेकेशन के बाद इंडिविज्वाली हर बच्चों को जिस तरह से क्लास वाईज हम बाकाइदा हर एक चैक्टर वाईज हर एक चीज सेकंड सेमिस्टर वी हैड स्टार्ट विफ पॉइंट ऑफ यूर्ट बच्चों के लिए बहुत परेशान थे हम लोग भी बहुत यह सोच रहते हैं और यहां बच्चों का मतलब भवी सच्चा हो जाए तो इतने में मालूम बढ़ा कि एक अलहदी स्कूल चैलो हुआ है वो लोग ने सबसे फीस लिए सबसे एडमिशन लिए सब बच्चों किताब कॉपी यूनिफॉर्म अगएरा सब दिये कुछ दिन स्कूल चली और उसके बाद अचछनक एक दिन ख़ब खैल गए सारे में कि वो स्कूल बंद हो गई है कुछ पैरंथ लोग को उनोंने चेक दे दिये कुछ पैरंथ लोग को ऐसे ही मतलब रिटन कर दिया कुछ पेरंस लोग को जो है बोल दिया कि अब हम चालू नहीं करेंगे ऐसे में सब लोग बहुत परिशान हो गए और बच्चे अभी दर उधर भटकने लगे एक साल का बच्चों का इसकूल का ये सब नुकसान होने लगा तो अब हम हमारे एक रुकसाना आप आँ हैं यहां जिम्मेदार तो हम लोग ने सोचने लगे कि अब क्या करना चाहिए बच्चों का एक साल खराब नहीं होना चाहिए तो उतने में एक हमारी इशादा सिद्धी के आप आई हैं और उन्होंने जो है यह जिम्मेदारी समाली मेरा नम रुकसाना जसनाइक है और जिस तरीके से ठाकुर पारा तेजी से बन गया उस हिसाब से हमको यहाँ स्कूल एजूकेशन की जरूरत है और एक हॉस्पिटल की जरूरत है में चीज अभी लोग रहने आए तो कच्रे का इशू हो रहा है तो थोड़ा सा ग्राम पंचाय ध्यान दे हमारी तरफ के एक कच्रा रोज डेली गाड़ी भेज़ दे तो अच्छा रहेगा और में चीज रस्ता भी बहुत खराब था तो बनाया गया था लेकिन अभी फिर उसकी मरमत हो जाए तो अच्छा है और अंदर आने के लिए 11-12 वजे के बाद में दिक्कत होती है बहुत अंदेरा हो जाता है इसके लिए सडकों पर लाइट लगे तो एक बहुत अच्छी बात हो जाएगी हम सब के लिए हम मौजूद है आमना सामना मीडिया नेटवर्क की जानीब से मैं साजित शेक मुम्रा कउसा ठाकुर पाड़ा विलेज में अल हादी इसकूल के पास यह वही इसकूल है जिसने 130 के लगभग बच्चों का मुस्तक्बिल तारीख में डाल दि में जो फीज ली गई है मंतली सब इनके माबाप की गाड़ी कमाई को एक जा करके एक ही रात में इस अल हादी इंग्लिश और उर्दू मेडियम स्कूल को जिम्मेदारों ने बंद करके ताला लागा दिया और करीब 130 ऐसे बच्चे जो इस स्कूल में रोजाना पढ़ते थ फर्स स्टैंडर्स से लेके एट स्टैंडर्स दग मैं कैमरामेंट से चाहूँगा कि वो इंग्लिश अल हादी इंग्लिश इसकूल बताए वो इंग्लिश मेडियम है और यहाँ पे मेरे पीछे अल हादी जो इसकूल है वो उर्दू मेडियम है ये दोनों इसकूलों को रा पारी कमाई के साथ बहुत बड़ा धोका किया गया है